करनाल पुलिस की सहीय साखाने गैंस्टर मुकीम काला गैंग के चार सदस्टों को ग्रिफतार किया है इन बदमाशों पर लूट चोरी हत्यका परियास अवैध हत्यार रखने जैसी गंबीर वारदातों में मामले दर्ज हैं कि बदमाश हर्याना यूपी राजस्तान में वारदातों को अंजाम देते थे कभी जुएलस की दुगान पर गोलिया परसाते थे तो कभी वेपारियों को निशाना बनाते थे कभी फरजी इंकम्टेक्स ऑफिसर बन जाते थे और कभी अधनी धाग मचाते थे कोहराम और दरा आते थे ताकि लोग दैशत में रहें और ये लूट की वारदातों को अंजाम दे सकें क्या मामला तरस पर कितने अरोपी गिर्फतार थे देखें नो तारी का इंसिदेंस था वहां पर एक गरोंटा में मंडी ना मंडी में दुकान थी उसको पारी के साथ लूट के दोरान उसको गोली मारती गई थी जो केस की सेंसिविटी को देखते हुए ये केस CIA 1 को हैंड़ोवर किया था और हमने कल इसी की इन्वेस्टिकेशन के दोरान सीक्रिट इंफरमेशन के दार पर कल दो यूवको को गिरिफतार किया है विद एक पिस्टल के साथ गिरिफतार किया है जिन्होंने इस वारदात का डिस्कलोज किया कि हमने वारदात को अंजाम दिया है और आज जो दो यूवकान ने और गिरिफतार किया है उन मेंसे एक तो वो है जिसने मुखबरी की थी कि इस दुकान पर काफी कैश मिल सकता है वो गरूंटे के रहने वाड़ा है दूसरा व करवानी थी वह जेड में बंद है यूवक मुकीम काड़ा गैंग का साधर नाम का यूवक उसने उसके इशारे पर इनोंने ये वारदात को नजाम दिया तो ये बेसिकली मुकीम काड़ा गैंग के लिए काम करता था और उसी के लिए ही कैश की लूट करकर जेड में जेड म इसके खिलाव राजिस्थान में वांटिड है यूपी में दो लूट में वांटिड है गरुंडा में तीन लूट में वांटिड था इसके नहीं है और फिर आलिम का रिमान्ट लिया जाएगा और डिटेल्स में पूस्ताच के लिए रहाएगा